हेलो हमारे यूट्यूब फैमिली में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में। देखिए फ्रेंड, आज मैं आपको सोयाबीन बड़ी से कुछ बता रही हूँ बतलाने रेसिपी। अब देखिए, ये मैं थोड़ा सा सोयाबीन ली थी, ये मैं चार बड़ा बड़ा प्याज ले ली हूँ फ्रेंड। ये चारों प्याज को मैं पतला पतला तरीके से काट लूँगी और काटने के बाद मैं बात आगे बताती हूँ कि क्या करना है। आज मैं सोयाबीन बड़ी का रेसिपी आपको बतलाऊँगी, ज़बरदस्त का सब्जी आप ज़रूर बनाएं। सावन आने वाला फ्रेंड, तो अब तो आप लोग को मटन मछली चिकन दो महीना बंद ही रहेगा, इसीलिए मैं आज आपको सोयाबीन का सब्जी बतलाई हूँ। एकदम मटन स्टाइल में आप उसी तरीके से बनाएं, बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और अच्छा भी लगेगा आप लोग को खाने में। ये सभी लोगों के लिए है, मैं भी बनाती हूँ, आप भी बनाएं एक बार अपने घर पे इस तरीके से सोयाबीन का रेसिपी। बहुत ज़बरदस्त सब्जी है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जिस तरीके से मैं बतला रही हूँ फ्रेंड, आप इस तरीके से एक बार ज़रूर अपने घर पे बनाएं। देखिए मैं सारे प्याज को इसी तरीके से फ्रेंड कट कर लूँगी। सारे प्याज को मैं जब पतला पतला तरीके से काट लें, काटने के बाद आगे का मैं आपको बतलाती हूँ फ्रेंड। तब तक मैं आपको कह रही हूँ इस तरीके से प्याज कट जब कट जाए आपका, देखिए मेरा कितना सारा प्याज हो गया फ्रेंड। मैं चार चार गो जो मैं प्याज ली हूँ सबको मैं इसी तरीके से काट ली हूँ। अब मैं कोई मसाला भी नहीं इसमें पीसने वाली हूँ, मैं सारा खड़ा मसाला ही डाल के आपको बतलाऊँगी इसका रेसिपी आज का। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। देखिए मैं सारे प्याज को इस तरीके से मुट्ठी से दाब दाब के इसका सारा एक दूसरे से निकाल दूंगी बाहर, अलग अलग कर देना है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं फ्रेंड, इस तरीके से तो आप नहीं बनाए होंगे, एक बार मेरे कहने पे आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी। ये देखिए मैं सोयाबीन को क्या की थी, सिर्फ गर्म पानी में, मैं इसे खौलाई नहीं हूँ फ्रेंड, इसे गर्म पानी में चूल्हा पे ना चढ़ाएं सोयाबीन को, सिर्फ हल्का सा गर्म पानी करके सोयाबीन बड़ी को उसमें डाल के पाँच मिनट बाद उसे गाड़ के निकाल लीजिए। देखिए हमारा बड़ी एकदम अभी टाइट है, क्योंकि अभी मैं इसे बहुत देर देर तक मुझे इसे भूनना है। अब देखिए जितना मैं प्याज काटी थी फ्रेंड, बस मैं थोड़ा सा प्याज एक प्लेट में रख ली हूँ और सारे प्याज को मैं इसमें डाल ली हूँ। और डाल के मैं ऊपर से देखिए मिर्च का पाउडर ले लें, जितना तीता आप खा सकते हैं, हल्दी पाउडर ले लें थोड़ा सा। अब इसमें देखिए मैं ये मीट मसाला है फ्रेंड, आप मीट किसी चीज़ का, केचप का, एवरेस्ट का, किसी भी कंपनी का आप मसाला यूज करें। ये मीट मसाला आप दो चम्मच इसमें पूरा डाल लें। और डालने के बाद देखिए मैं इसमें थोड़ा सा लहसुन भी छील के डालूंगी।
ये देखिए फ्रेंड, ये जीरा है। मैं आपको बोली हूँ, मैं कोई मसाला नहीं पीसूँगी, मैं लहसुन भी देखिए फ्रेंड खड़ा ही डालूँगी और दो चार लहसुन मैं थोड़ा सा कूच के डालूँगी और थोड़ा मैं लहसुन जो भी डालूँगी उसे खड़ा ही डालूँगी। उसके इस तरीके से आप बनाइए फ्रेंड, आपका सब्ज़ी इतना ज़बरदस्त लाजवाब बनेगा। आप पुलाव के साथ खा सकते हैं, पूड़ी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। आप जब भी बनाएं सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी, एक बार हमारा ये वीडियो आप ज़रूर देख लें। अब देखिए मैं इसमें थोड़ा सा देखिए फ्रेंड, अब मैं इसमें लहसुन छील के रख रही हूँ। खोइया के साथ ना रखें, इसका छिलका जो ऊपर का कवर होता है उसे उतार ले और लहसुन थोड़ा सा कूच के डालें। ऊपर से मैं हल्का एक चम्मच देखिए धनिया पाउडर रख दी हूँ। अब इसके ऊपर से नमक रख लें स्वाद हिसाब से। ज़्यादा नमक न ले, लग रहा होगा कि बहुत है, लेकिन ये प्याज गल जाएगा फ्रेंड। अब इसमें मैं थोड़ा सा देखिए सरसों तेल डालूँगी। चार तीन से चार चम्मच आप इसमें सरसों डाल, तेल अच्छी तरीके से डाल लें। मैं पानी इसमें भी नहीं डालूँगी फ्रेंड। अब मैं ये सारे को देखिए, अब देखिए मैं कुकर में इस तेल डाल ली हूँ। अब हमारा तेल जब गर्म हो जाए फ्रेंड, इसमें मैं थोड़ा सा जीरा रखूँगी, तेज़पत्ता डालूँगी। ये देखिए सूखा मिर्च मैं दो से चार इस तरह रखी हुई हूँ, ये डालना है। और जब ये हमारा गोल्डन हो जाए तो फिर मैं इसमें जो प्याज काट करके रखी हूँ वो प्याज इसमें डाल देना है। मैं आपको एक सब्ज़ी का रेसिपी तो ज़रूर दूंगी फ्रेंड, जो कि आपको ज़बरदस्त लाजवाब हो, आप बनाएं। एक बार हमारा वीडियो देख के आप ये ज़रूर रेसिपी या सब्ज़ी हमारा बनाएं फ्रेंड, विश्वास मानिए बहुत टेस्टी बनेगा आपका सब्ज़ी। अब देखिए मैं क्या करूँगी, सारा जितना मैं सामान सब इसमें दी हूँ एक साथ सबको मैं मिला दूँगी इस तरीके से हाथ की मदद से। अब सारे को अच्छी तरीके से मिला दे। अब मैं इस, जब ये हमारा अच्छी तरीके से मिल जाएगा फ्रेंड, तो फिर मैं आगे का बताती हूँ आपको क्या करना है। इस तरीके से आप ज़रूर बनाएं एक बार सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी, बहुत अच्छा, बहुत लाजवाब, बहुत टेस्टी। टेस्ट में तो कोई कमी नहीं है। जब आप इस तरीके से बनाएंगे और खाएंगे तो आपको इसमें देखिएगा मटन जैसा स्वाद लगेगा, लगेगा कि मटन ही खा रहे हैं। इस तरीके से देखिए मैं सारे को मिला ली हूँ। अब हमारा जब मैं जो तेल गर्म होने के लिए चढ़ाई हूँ फ्रेंड, और उसमें जो मैं रखी हूँ वो सब मेरा देखिए सुनहरा गोल्डन कलर का अगर हो गया हो तो मैं उसमें प्याज डालूँगी। मैं थोड़ा सा प्याज अलग भी रखी हुई हूँ काट के फ्रेंड, वो प्याज को देखिए मैं इसमें डाल के और थोड़ा सा मैं हल्का इसे भूनूंगी। इस प्याज को थोड़ा सा आप गलने दें फ्रेंड, तब उसमें फिर मैं ये जो सब मिक्स करके रखी हूँ वो मैं इसमें डाल के भूनूंगी।
अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हर दिन कोशिश में हूँ कि हर एक नया रेसिपी मैं आपको ज़रूर दूँ, सब्ज़ी का रेसिपी तो ज़रूर दूँ, क्योंकि सब्ज़ी को लेके तो हर महिला को टेंशन रहता है, सुबह शाम क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ। इसीलिए मैं एक सब्ज़ी का रेसिपी आप लोग को ज़रूर दूँगी कि आप देखें और फटाफट बना लें, कोई झंझट ना हो, ना आपको दिमाग खर्च मत करें, दिमाग हम खर्च करेंगे, आप सिर्फ मेरा वीडियो देखिए और आप अपने घर पे सब्ज़ी बनाइए फ्रेंड। सोयाबीन की ज़बरदस्त सब्ज़ी देखिए, ये हमारा प्याज अब लगभग भुना चुका है फ्रेंड। अब इसमें मैं जो वो सब मिक्स करके रखी हूँ वो सबको मैं इसमें डाल दूँगी। डाल देने के बाद मैं इसे 15 से 20 मिनट तक कम आंच करके आप इसे भुनें। आप इसे हमें कब तक भुनना है फ्रेंड, जब तक ये पूरा इसका प्याज हमारा गल ना जाए, सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक आइए सब्जी जब तक हमारा पूरा देखिएगा, इस जब मेरा सब्जी भुंजा जाएगा तो इसका कलर जो है अभी तो रेड दिख रहा है फ्रेंड, उस समय कलर कुछ और दिखेगा। जितना अच्छा आपका सब्जी भुनाएगा उतना सुंदर कलर आएगा। आपका सब्जी का कलर आपके सब्जी का भुनाने पर निर्भर है। जितना अच्छा तरीके से आप सब्जी भुनेंगे फ्रेंड उतना अच्छा आपका सब्जी का कलर आएगा। कलर देखिएगा, अभी तो हमारा देखिए कलर कितना खूब, अभी का भी कलर हमारा देखिए फ्रेंड सब्जी का कितना खूबसूरत लग रहा है। अब मैं इसे 15 से 20 मिनट ढक ढक के भूनूंगी। दो दो पाँच पाँच मिनट में मैं इसे ढकूंगी और ढक ढक के इसे हमें भूनना है जब तक कि इसका प्याज पूरी अच्छी तरीके से गल ना जाए। हर दो मिनट पे मैं इसे ढकूंगी, फिर इसे खोल के भूनूंगी। इसी तरीके से हमें 15 से 20 मिनट तक इस तरीके से भूनता भूनना है सब्जी को। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। इसका तो मेरा सब्जी का तो पूरा अच्छा खुशबू मेरे पूरे घर में फैला हुआ है सब्जी, इतना खूबसूरत और टेस्टी लाजवाब बना। आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाएं इस तरीके से। देखिए हमारा ये लगभग प्याज गल चुका है फ्रेंड। अब मैं इसमें जो भी पानी डालूंगी फ्रेंड वो पानी मैं कच्चा नहीं डालूंगी। देखिए ये सब्जी हमारा बहुत सुंदर, देखिए उस समय कौन सा कलर था, अभी देखिए क्या हो गया है कलर, कितना खूबसूरत कलर हो गया है। सोयाबीन को भी आप पानी में उबालिएगा मत फ्रेंड, वो मैं सोयाबीन हल्का सा हल्का सा बस समझिए स्टीम कर लीजिए। आप गर्म पानी में बस रख के इसे निकाल देना है पाँच मिनट में। अब देखिए हमारा सब्जी भुना चुका है। अब ये पानी मैं गर्म कर रही हूँ फ्रेंड, जो मैं सब्जी में आप जितना पानी लें, ग्रेवी डालना हो आप उस हिसाब से पानी को गर्म कर लें।
अब पानी गर्म करके ही डालें। देखिए हमारा सब्ज़ी जब हम डाले थे तो एक कुकर था, अब भुना भुना के हमारा सब्ज़ी थोड़ा सा हो गया है। अब प्याज भी अच्छी तरीके से गल चुका है फ्रेंड। अब मैं इसमें गर्म पानी जो मैं करके रखी हूँ वो डाल देना है। देखिए इस तरीके से आप गर्म पानी सारा डाल दें। अब देखिए मैं इसमें क्या करूँगी, एकदम लम बड़ा इसमें सीटी हमको लगाना है, चार से पाँच सीटी, पूरा बड़ा बड़ा सीटी लगाना है। थोड़ा सा आप जो है इंडक्शन का वो कम कर दें आँच, जो भी आप गैस पे अगर बना रहे हैं तो गैस का फ्लेम थोड़ा कम करके इसको चार से पाँच सीटी पूरा लगाएँ। देखिए फ्रेंड, ये हमारा पूरा चार से पाँच सीटी लगाने के बाद हमारा सब्ज़ी कुछ इस तरीके का बन के रेडी हुआ है। देखिए कितना सुंदर लाजवाब सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी। इससे पहले भी एक सब्ज़ी का रेसिपी डाली हूँ फ्रेंड, उसे भी देखिएगा। और ये आज मैं बना बताई हूँ दूसरे स्टाइल से आपको सब्ज़ी, इसे भी देखिए कितना अच्छा हमारा सब्ज़ी बन के रेडी हुआ है। विश्वास मानिए खाने में भी बहुत ज़बरदस्त टेस्टी होगा। इसे आप पुलाव के साथ, पूरी के साथ खा सकते हैं। देखिए लग रहा है खूबसूरत हमारा सब्ज़ी। आप भी ज़रूर हमारा वीडियो देख के हमारा इस तरीके से सब्ज़ी बनाएं फ्रेंड। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड। Thank you.